हलो इस्टुडेंट्स गुड मॉर्णिंग चैप्टर 6 ट्रेंगल्स क्लाश 10 एक्सासाइज 6.3 इसका कुश्चर नंबर 13 वेरी इंपोर्डेंट है इसको हम करने जा रहे हैं इसमें लिखा है साइड एबी एंड एसी एंड मीडियन एडी और फिर ट्रेंगल एवी सी यह ट्र कौनसा फिर एसी और मीडियन कौनसा एडी रेस्पेक्टिविली प्रपोजनल टू दा साइड पी क्यू एबी के रेस्पेक्ट में कौन आएगा पी क्यू तो सिंगल और सिंगल मार कर दो एसी के रेस्पेक्ट में कौन आ रहा है यहां पर पी आर यहां डबल और डबल और म ट्रेंगल ABCR रेस्फेक्टिविली प्रपोजनल टू साइड्स PQ PR एंड मीडियन PM और फैन ओदर ट्रेंगल PQR दूसर ट्रेंगल PQR है जिसमें PM मीडियन है इसमें AD मीडियन है तो हमें बताना है पूरा ट्रेंगल ABC सिम्मिलर है ट्रेंगल PQR के तो गिवन में लिख दीजिए AD PMR मीडियन और ट्रेंगल ABC एंड PQR सच देट कैसे हैं सच देट सच ST का मतलब सच देट इस प्रकार AB अपॉन PQ AC अपॉन PR BC अपॉन सॉरी मीडियन AD अपॉन PM तो हमें ट्रेंगल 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 ABC सिम्मिलर ट्रेंगल PQR बताना है कंस्टेक्शन में हमें ड्रो करना है extend AD या draw AD कैसे AD यूकल टू DE मतलब AD को produce कर दो कहा तक produce कर दो E तक और कितना produce कर दो कि जैसे AD और DE equal दिखाई दे और equal होनी चाहिए इस तरीके से हमने यहाँ पर produce कर दिया फिर हमने यहाँ पर produce किया PM को PM को produce किया S तक मतलब इसको extend कर दिया extend कर दिया हमने इसको S तक और हमने S तक करके और हमने join कर दिया यहाँ पर join क्या किया हमने join यहाँ पर किया EC और join हमने किया यहाँ पर SR तो हमारी A यहाँ पर complete हुई figure अब हम इसे देखो कैसे solve करते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पर angle 1 ले लिजिए यहाँ पर 2 ले लिजिए और यहाँ पर angle 3 ले लिजिए यहाँ पर 4 ले लिजिए और यहाँ पर angle 5 ले जिए यहाँ पर angle 6 ले जिए यह angle आपका saving और यह angle 8 यह थोड़ी सी आपकी naming हो गई अब इस question को proof देखेंगे proof थोड़ा सा बड़ा है लेकिन most important है कई वार आया हुआ है तो proof हम शुरू करने जा रहे हैं देखिए ध्यान से आप हमने लिया inner triangle inner triangle अब हम ले रहे हैं ADB ADB and triangle ADB and triangle EDC EDC यह हमने ले लिया यहाँ पर हम लिखेंगे angle 1 is equal to angle 2 vertically opposite angles है तो equal आया और AD is equal to यहाँ पर आजाएगा DE अभी अभी आपने construction की थी तो वाय construction लिख दो यहाँ पर और यहाँ पर एक चीज है DD is equal to DC आएगा BD is equal to DC आएगा क्यों आएगा AD is median AD is a median तो यहाँ पर यह मीडियन है तो यहाँ पर यह मीडियन है तो अब यहाँ पर BD BD किसके equal आजाएगा DC के equal आजाएगा AD is median है और AD DE के equal है क्यों construction से आपने अभी किया है और जो सेड़िड है यह दोनों आपके हो गए क्या हो गए यह दोनों concurrent हो गए तो therefore AB is equal to EC आजाएगा A by CP CT यह by CP CT लिख दो यहाँ पर यह रिजन हो जाएगा by CP CT by CP CT अब हमने प्रूप पर दिया अब हम आ रहे हैं दूसरे ट्रेंगल में दूसरा ट्रेंगल हम कौन सा लेंगे इनना ट्रेंगल अब हम दूसरा ट्रेंगल लेंगे PMQ PMQ अब ट्रेंगल SMR SMR तो जब हम यह ट्रेंगल ले रहे हैं तो यहाँ से आप देखिए ज़रा ध्यान से यहाँ पर angle 3 और angle 4 equal आएंगे angle 3 और angle 4 equal आएंगे यह हमने सैडेड कर दिया angle 3, angle 4 vertically opposite angles होंगे और यह आपका QM MR की उक्वल होगा क्योंकि यह PM है median यहाँ AD median था median bisect करेगा base को यहाँ पर BC को bisect किया था यहाँ QR को करेगा तो QM is equal to MR हो जाएगा PM is equal to MS by construction हो जाएगा 3 और 4 vertically opposite हो जाएगे तो इस तरीके से दोनों ट्रेंगल हो जाएगे congruent तो हम यहाँ लिख देंगे कौन सा ट्रेंगल लिया PM, Q, SMR तो यहाँ लिख दीजिए angle 3 is equal to angle 4 vertically opposite angles और इसमें PM is equal to use होगा था MS by construction by construction आप पूरी sparing लिख देंगे यहाँ पर और Q, M is equal to use होगा था MR क्यों होगा था PM क्यों होगा था PM median था PM is a median तो फिर से आप देख लिजिए क्या यह होगा angle 3 is equal to angle 4 vertically opposite angles PM, MS by construction Q, M, MR PM is median है Q, M, MR bisect करेगा median bisect करता है तो therefore triangle कौन सा triangle PM, Q each congruent triangle कौन सा SM, R condition यहाँ कौन सी लगी थी यहाँ पर लिख दू SAS congruence rule तो उपर भी आप लिख सकते हो यहाँ पर भी लगा था आपका SAS congruence SAS congruence rule लगा था यहाँ पर क्यों? यहाँ जैसे यह आ गया ना यहाँ पर यहाँ पर क्या आ गया? side, angle, side side, angle, side तो SAS congruence rule से यह क्या हो गया? congruence हो गए दोनों triangle तो यह जब दोनों triangle congruence हो गए तो इसकी जो side है न PQ यह जो कल्टू corresponding parts of congruent triangles are equal जैसे आपने अभी हमने क्या बताया आपको कि यह दोनों triangle PMQ और SMR congruent हो गए तो यह यहाँ पर PQ PQ किसकी equal आ जाएगा? SR की equal आ जाएगा by CPCT CPCT का मतलब होता है corresponding parts of two congruent triangles are equal अब हम देखती है यहाँ से तो by CPCT तो by CPCT PQ equal to SR आ जाएगा P first or last यहाँ first or last SR है अगर आपने naming सही लिखिए तो यह आपकी sides भी सही cross-manning parts भी सही मिल जाएगे PQ SR अगर आप यहाँ देखना चाहते हो तो यहाँ देख लीजिए अब हमने देखा क्या अब हम देख रहे हैं यहाँ पर हमें दिया हुआ था given में क्या दिया हुआ था AB upon PQ AC upon PR AD upon PM given था अभी from first and second first में आपने क्या निकाला था AB EC के इक्वल निकाला था तो आपने AB की जगे EC लिख दिया और अभी अभी by CP CT PQ SR के इक्वल था तो PQ SR के इक्वल रख दिया तो AB की जगे EC लिखा PQ की जगे SR लिखा AC की जगे AC PR adjective AD को डबल कर दिया PM को डबल कर दिया तो उसे मल्टिप्लाइ कर देंगे तो उसे कोई अंतर नहीं पड़ेगा उससे कोई अंतर नहीं पड़ेगा तो अब हमने क्या करना है EC EC SR adjective AC PR adjective अब AD का डबल AD का डबल आप AE कर सकते हैं और PM का डबल आप PS कर सकते हैं अभी आपने यहाँ पर लिखा था नीचे AD को 2 से मल्टिप्लाइ PM को 2 से मल्टिप्लाइ AD का डबल AE PM का डबल PS हो गया क्यों? Construction में आपने क्या किया था? Construction में आपने AE, AD और DE इक्वल था AD का डबल AE PM का डबल PS आगया Therefore Trangle कौन सा Trangle? यह Trangle यहाँ से दिख रहा है न AEC AEC Similar हो जाएगा किसकी Similar हो जाएगा? PSR के क्यों Similar हो जाएगा? क्योंकि इनकी Crosspending Sides का रेशो Equal है Because Ratio Of Corresponding Sides Are Equal Of Similar Triangle अगर Triangle Similar है Ratio Because Ratio Of Corresponding Sides Are Equal Therefore They Will Be Similar To AEC SPSR Similar होंगे To Angle 5 Is Equal To Angle 6 6 आजाएगा Corresponding Angle 6 आजाएगा Are Equal Angle 5 और Angle 6 आजाएगा And Similarly Angle 7 is Equal To Angle 8 आजाएगा क्यों आजाएगा Because Cross Expanding Angle 5 आजाएगा Is Equal Of Similar Trangle तो अब हम इनको Add कर देंगे Add कर दो इनको To Add करेंगे तो 5 में 7 आ जाएगा 6 में 8 आ जाएगा मतलब यह आपका यहाँ एड हो गया एड हो गया एंगल 5 एंगल 7 में एड हो जाएगा 6 8 में एड हो जाएगा 5 और 7 मिल करके एंगल A बनेगा 6 और 8 मिल करके एंगल 5 7 मिल करके A बन गया angle 6 और 8 मिलकर के P बन गया end end क्या था आपके पास आपको given था AB upon AB upon PQ और AC upon PR ये given था तो अब हम triangle देखेंगे कौन सा triangle देखेंगे आपने देखो यहाँ पर angle तो हमने देखा कि जो आप दोनों triangle A, E, C और triangle PSR जब हमने triangle A, E, C, P, S, R को similar बता दिया तो corresponding parts इसके क्या angle 5 और angle 6 equal आजाएगा similarly हम लिख सकते हैं angle 7 और 8 भी equal आएगे जब हम B, E को मिला करके Q, S को मिला करके जब A, B, E को similar करेंगे P, Q, S को लेकिन हमें Sony करना similarly लिख देंगे angle 7 is equal to angle 8 तो हमने यहाँ पर angle 5 और 6 similarly angle 7, 8 equal आएगे because corresponding angles are equal of similar angles 5 प्लस 7 इन दोनों को add कर दिया right hand side right hand side में add होगी left hand side left hand side में तो 5 प्लस 7 6 प्लस 8 तो figure में हमने देखा figure में क्या देखा 7 प्लस 5 को इस angle A लिख दिया 6 प्लस 8 को angle P लिख दिया और A क्या दिया था AB upon PQ AC upon PR given में था AB upon PQ AC upon PR AD की हमने जरूरत नहीं है तो हमें क्या AB upon PQ AC upon PR मिल गया angle A और P यह भी आपको आपने अभी prove किया था तो it implies अब बोल सकते हैं क्या triangle जो original थे ABC similar हो गए triangle PQR by यहाँ पर लग जाएगा SAS similarity criteria कौनसा criteria लग गया SAS similarity criteria मतलब दूर corresponding size कर रहे हैं सो और included angle equal आ गया तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं hence proved तो यह आपका full complete prove हुआ लेकिन यह question थोड़ा सा difficult है constructions भी करनी पड़ती है double prove भी करने पड़ते हैं तो इसे आप अच्छी तरीके से watch करेंगे तो यह आपको समझ में आ जाएगा तो अगर आपको यह समझ में आता है हमारा वीडियो तो like करें share करें channel को subscribe करना न भूलें thanks god जाहिन जाबर जाहिन जाबर